कि आपको मेरी आवाज आ रही है तो हम सीख रहे हैं और यह आवरेज का हमारा लास्ट का क्वेश्चन है मैंने कोशिश की कि इसमें मैं कवर कर पाऊ और आज भी थोड़े मैंने डिफरन टाइप वराइटीज के क्वेश्चन लाए है जिससे कि आपके आपके अब भी क्लियर हो जाएंगे ठीक है तो यह हमारा आज एवरेज पर लास्ट कोई सेशन होगा फिर हम नेक्स से से दूसरा टॉपिक स्टार्ट करेंगे ठीक है तो मैं आपके साथ आभी स्क्रीन शेयर कर देता हूँ तो यह आपका क्वेश्चन है नेक्स क्वेश्चन ठीक है तो यह किस टाइप के क्वेश्चन है कि आपको कहा जाता है कि टोटल मान लीजे यहाँ पर आपको कहते है कि 15 नंबर से ठीक है फिर कहते हैं देसे कि मान थोड़ा नंबर लेता हूं मान लीजे कहते कि 7 नंबर है 7 नंबर है मान लीजे यह आपका पहला नंबर है A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 और इसे सात नंबर डिये जाते हैं आपको और कहते कि इन सात नंबर आभरेज आपका कुछ भी दिया ठीक है शिर आपको कहते कि पहले चार नंबर है इनका लास्ट वाले चार तो पहले चार याणि A1 से लेकर A4 तक और last वाले 4 यानि A4 से लेकर A7 तक ठीक है तो आपको इसमें पूछते हैं कि जो आपका middle number है middle number यानि कौन सा इसमें middle number यानि कौन सा आपका A4 वो उसकी value क्या है यह आपको पूछा जाता है ठीक है तो इस question में आप कैसे calculate करते हैं वही हम देखेंगे यहाँ पर middle number कौन सा आ रहा है बीच वाला A4 ठीक है चौधा number है ना यहाँ से भी देखिए तीन है इधर से भी तीन है तो इस case में हम क्या करते है कि जो यह 7 पहले 7 number का आपको average दिया जाता है तो इनका आप sum निकालते हो याने कि यह जो total numbers है इन सबको अगर आप add करोगे तो इनका addition क्या आता है इसको हम क्या करते है यह आपको मिल गया sum अगर इसको में sum1 नाम दू फिर वह क्या करते है कि आपका जो यह जो है ए-1 से लेकर e4 का जो average दिया है इसका sum निकालते है जो कि होगा sum2 और कि यह क्या होगा फिर यह दूसरा होगा A4 से लेकर A7 तक इसका sum निकालते हैं जिसको क्या हम sum 3 कहेंगे ठीक है फिर क्या होता है कि इसका एक sum आएगा फिर इन दोनों को हम add करते हैं इसमें क्या होगा कि आप ये sum लोगे यहां से लेकर यहां तक add करोगे तब इन सबको add करने के वाद आपका खुछ तो भी number आएगा बट अगर आप इन दोनों को add करोगे तब क्या होगा ये जो sum आएगा इससे ज़ादा होगा क्यूंकि इसमें जो आपका बीच वाला number होगा ये दो बार add होगा तो इसमें भी हम consider कर रहे हैं और इधर से भी consider इसको कर रहे हैं तो इसके उसे क्या होगा कि आपका ये दोनों तो इन दोनों के सम में से यह सम माइनस कर दोगे तो आपको बीच वाला नंबर यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है तो यह इसका लॉजिक था तो इसके क्वेशन हम डिसकस करते हैं ठीक है डोंट वरी कि आपको यहां पर कंपीज हो रहा है बस ध्यान दीजिए आपको धीरे-धीरे देशे हम आगे देखेंगे आपको समझ में आएगा ठीक्छ है तो पड़ता हूं मैं क्वेशन द है रट व फिपिन नंबर इस सेवन तो पंधरान लमडर का जो एवरेज है आपको दिया है क्या दिया सेवन इवरेज ओफ फॉस्ट एट नंबर्स बी 6.5 पहले 8 नंबर का जो एवरेज है वह 6.5 है यह ऐसा आपको कहा है और अग वाला नंबर क्या होगा तो आपको यहां पर दिया है आपको यहां पर नंबर दिया कुछ दैसे की मान लीजें आपको नंबर दिया है A1 A2 एना A3 ऐसा करते करते यहां तक A8 आएगा फिर आगे A9 ठीक है A9 ऐसा करते करते ए फिप्टी तो यह 15 नमबर है ठीक है तो यह आपको 15 नमबर ऐसे दिए है तो यह 15 नमबर का एवरेज क्या दिया है आपको साथ दिया है ठीक है फिर आपको कहा है फिर आपको कहा है कि आगे क्या दिया आपको फॉर्स्ट एट नमबर मतलब पहले आठ नमबर यहां पर इनका आपको दिया है 6.5 फिर आपको दिया है इसका आपको कितना दिया है 9.5 तो आपको पूछा है कि यह जो एट नमबर है इसका बाली क्या होगा विसका वहली हम क्या निकालेंगे पहले तो हम इन नमबर का सम निकालेंगे ठीक है यहां पर क्या करते average of 15 numbers कितना दिया है आपको 7 ठीक है फिर आपको इनका आवरेज आपको आगर 15 नंबर का आवरेज साथ दिया है तो इनका सम कितना है आवरेज कितने पंदरा तो इनका सम आए आपका एक आपका एकोएशन वन देता हूं ठीक है आभी आपको यहां पर क्या दिया है average of first 8 numbers ठीक है पहले 8 numbers का आपको average दिया है यानि यहां से लेकर यहां तक कितना दिया है 6.5 ठीक है तो इनका अगर आपको average दिया है तो इनका आप sum भी निकाल सकते हो sum of कैसे इसी formula से sum of first ठीक है 8 numbers कैसे निकालोगे आप जो आपका average है 6.5 multiply by 8 कीजिए कितना आएगा यह 8 5s of 40 carry 4 फिर आपका 6 and it 48 48 plus 4 यह आएगा आपका 52 और decimal है तो यहां पर decimal लगा दिजिए तो 52 आया ठीक है फिर आगे क्या दिया है आपको दिया है average of last eight numbers ठीक है वह कितना दिया है आपको 9.5 तो इनका sum कितना आएगा friends और इसको में यह जो 52 आया है इसको में equation 2 देता हूँ ठीक है और इनका sum कितना आएगा फिर आप बताईए sum कितना आएगा आपका sum आपका जो average है 9.5 इसको हम 8 से multiply करेंगे a into n यह जो formula है तो यह कितना आएगा 8.5 जा 40 कैरी आपका आएगा कितना आएगा यहाँ पर फिर 8.9 जा 72 और 4 यह आएगा आपका 76 इसको में equation 3 देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर अब मैं क्या करता हूँ equation one lesson दू और equation ट्री को में क्या करता हूँ एड़ करता हूँ ठीक है या दोनों को एड़ करता हूँ जब कितना आएगा 52 प्लस 76 यह कितना आ रहे आपका कितना रहा है फ्रेंज आपका यह आपका की तना रहे थ्षे और 9 ad पाच आर साथ 12 थीक है अब देखीए कि अभी कि आपने यहाँ पर्ट के allt किया है आपका कि आपने जब सारे numbers add किये, A से लेकर A15 तक, A1 से लेकर A15 तक, तो सारा जो number आप add कर रहे हो, तो इन सब का addition कितना रहा है? 105. फिर आपने क्या क्या? जो पहले 8 number, यानि, मैं थोड़ा color change करता हूँ, ताकि आपको पहले 8 number, यानि, इनको add किया, तो इनका sum आपका कितना आया? sum इनका कितना आया? 52. फिर आपने क्या किया दूसरा? दूसरा क्या किया आपने? जो last वाले 8 है, यानि, यहां से लेकर, यह यहां तर, इनको add किया, तो इनका sum कितना है आपका? 76. और फिर ये दोनों को एड़ किया 52 प्लस 76 ओ कितना आ रहा है 128 तो ये जो सम आ रहा है आपका 128 और ये 105 ये जो सम आ रहा है आपका इससे जादा आ रहा है क्यों आ रहा है क्योंकि आपका जो 88 नंबर है बीच वाला नंबर क्या हो रहा है यहाँ पर दो बार एड़ हो रहा है ए यह जो आपका 128 आया है इसमें से 105 माइनस करोगे राइट 105 माइनस करोगे तो आपका जो बचेगा वो क्या होगा आपका बीच वाला नमबर तो इसको मैं कहां पर सॉल करो अभी यहां पर करता हूं ठीक है यह उपर वाला मिटा देता हूं तो आपको क्वेश्चन में क्या पूचा था दम मिडल नमबर इस तो मिडल नमबर आपका क्या आएगा इसमें किसी कुछ डाउट है प्लीज बताइए अगर आपको है तो चीक है समझ में आए आपको इसमें किसी कुछ डाउट है पूचिए अगर आपको है तो हमने क्या किया जो पहले 15 नमबर का आवरेज दिया था तो उससे हमने इनका सम निकाला मतलब सारे 15 नमबर को आप एड़ करोगे तो सम कितना आएगा 105 फिर आपको पहले 8 नमबर का आवरेज दिया था जो कि 6.5 है उससे हमने क्या किया उनका सम निकाला तो कितना रहा है 52 फिर लास्ट वाले जो आठ नमबर है इनका सम निकाला जो क्या रहा है 76 फिर दोनों का एड़ करोगे आपको कितना रहा है 108 और यह एडिशन आपका हमेशा इससे जाद आएगा क्यूंकि इसमे में आपका क्या रहा है 23 ओप्शन थर्ड ठीक है यह आगला क्वेशन देखिए आउट अफ सेवन नमबर्स दा आवरेज ऑफ फर्स फोर नमबर इस फोर अलसो फोर इप्ट आवरेज ऑफ ओल सेवन नमबर इस त्री दा फोर्थ नमबर इस अभी आपको यह सिमिलर सेम लॉजिक और इसका एंसर बताइए क्या आएगा आपको यहाँ पर क्या नमबर दिये सेवन नमबर मतलब एवन एटू एट्री ठीक है फिर यह बीज वाला एफ फोर एफाईउ एशिक्स और एस सेवन तो आपको यहाँ पर यह जो सारे नमबर से इनका आवरेज आपको दिया है क्या दिया है तीन दिया है सारे साथ नमबर का इनका तीन दिया है ठीक है उसके बाद आपको आगे क्या दिया है आपको कहा है कि यह जो पहले चार नमबर है इनका यह जो में लाल में अंडरलाइन किया है इनका एवरेज कितना है फोर इनका एवरेज है फोर ठीक ह फिर आपको आगे क्या कहा है कि यह जो लास्ट वाले चार है यानि लास्ट वाले चार एक, दो, तीन, चार मतलऽ फिर से यह तो इनका average आपको कितना दिया है यह भी 4 दिया है तो आपको क्या पूचा है find the fourth number, यानि आपको पूचा है कि आपका जो A4 है, यानि इसका value क्या है, ये आपको पूचा है, इसको कैसे निकालोगे same logic, same method इसको solve करने कोशिस कीजिए बताइए कितना हैगा आपको आ रहा है किसी का answer, पहले तो ये जो 7 number है, इनका sum निकालिए, sum of all numbers बताइए कितना हैगा, ये जो 7 number का आपका average दिया है, कितना दिया है, 3 तो सारे numbers का sum कितना हैगा कितना हैगा, average multiply by numbers, कितने है 3 and 2 7, कितना हैगा 21 कितना है आपका इसका, देखिए आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे निकालता हूँ, sum of all numbers अभी मैं सीधा निकालता हूँ, ठीक है कितना हैगा, सारे numbers का sum कितना हैगा, total number कितना है 7, और इनका average कितना दिया है, 3 तो ये कितना हैगा, 21 ठीक है, इसी तरह से मैं sum of first four numbers, पहले चार number का अगर मैं sum निकालूंगा, कैसे निकालूंगा, पहले चार number है, और इनका average कितना है, इनका average है, 4 तो ये कितना आएगा, 16 ओके, फिर और आगे क्या दिया है, sum of last four numbers last वाले चार numbers का क्या आएगा, average numbers कितने है, चार इनका average क्या है ये भी आपको 4 दिया है है ना ये भी तो आपको 4 दिया है the last 4 number the average and that of last 4 number is 4 also 4 ये भी 16 आ रहा है तो इन इसको में equation 1 और इसको में equation 2 दू तो ये दोनों को add करूं equation 1 plus equation 2 इन दोनों को add करूं तो कितना आएगा 16 plus 16 कितना आएगा ये आएगा 32 ठीक है फिर आपको क्या पूछा है 4th number 4th number कैसे निकालोगे आप अभी आपको क्या करना है आपने दोनों को add किया तो आपको क्या करना है 4th number निकालना है तो इस में से यानि 32 में से ये जो है इसको माइनस करना है, तो इस में से गया, कितना रहेगा यहां पर, 32 में से 21 गया, 2 में से 1 जाएगा, 3 में से 2 जाएगा, 1 बचेगा, कितना है, 4 नंबर, यानि यह जो A4 है, इसकी वहलो कितने है, आपकी 11, option 4, ओके, clear है आभी आपको, आगला question देखें हम ठीक है इस type के question आते हैं आपको हर exam में ठीक है इसको IMP करके रखिए और इस type के आपको internet पे या फिर practice exercise में हम जो upload करेंगे तब इसको practice करने कोशिश कीजिए ठीक है please क्योंकि ये आपको ज़्यादा तर exam में ऐसा question आने की संभा होना ज़्यादा है ठीक है अगला question देखते हैं अब देखें आपको दिया है the average of 5 number is 27 if one number is excluded the average becomes 25 exclude मतलब निकाल देना ठीक है उसको कम करना exclude करना मतलब कम कर देना ठीक है पहले क्या number थे 5 इस में से एक को हटा दिया तो अभी number कितने बचेंगे 4 ठीक है तो यह जो पहले 5 number है इनका average है 27 फिर आपको क्या दिया है कि अगर आप पहले one number is excluded इस में से एक number हटा दोगे तो कितने number रहेंगे 4 तो अभी यह 4 numbers क्या बन रहा है average becomes 25 इन चार number का average कितना बनता है 25 तो आपको पूछा है the excluded number is तो जो हमने जो number exclude किया था वो कितना आएगा यह आपको दिया है तो आप इसको कैसे solve करोगे आप क्या करोगे इन दोनों का अभी यह 5 number का आपको average दिया है तो इनका sum निकालोगे फिर एक number करने के बाद कम करने के बाद जो 4 number बसते हैं इनका average दिया है 25 फिर इनका sum निकालोगे फिर यह जो sum आएगा इस में से आप और second case में क्या है एक कम करने के बाद आपके चार नंबर बच रहे हैं तो इस में से अगर आप यह चार नंबर को नंबर का जो सम है उसको हटा दोगे तो आपका क्या बचए आप जो excluded number यानि कि जो हमने exclude किया था ओ नंबर आपको यहाँ पर मिलेगा ओके कितना आ रहा है किसी का answer आया है 35 ओके अभी इसको आप ध्यान से समझके लीजे ठीक है तो आपको यहाँ पर क्या दिया है कि आपको दिया है average of 5 numbers कितना दिया है आपको यह दिया है आपको 27 ओके फिर आपको आगे क्या दिया है इनका average आपको इन 5 नमबर का average आपको 27 दिया है तो इनका सम आप कैसे निकालोगे जो average है इसको नमबर जो जितने है उनसे multiply करोगे तो कितना आएगा यह यह आएगा 5, तो यह कितना आएगा 135, तो यह जो 135 आया है, यह क्या है आपका, यह आपके जो 5 नमबर है, इनको आप add करोगे, तो क्या हो गया, उनका sum कितना आएगा, add करने के बाद 135, अब, अब क्या किया है, आगे क्या दिया है, one number is excluded, मतलब पहले number कितने थे, चार, और exclude करना मतलब कम करना, या निकाल देना, ठीक है, तो अभी numbers कितने बचे, चार, और इनका average आपको कितना दिया है, और आपको क्या दिया है, कि एक number इसमें से हटा दिया, तो average क्या होगा, आपका कम होगा, और वो कि आपको दिया है, 25, तो इनका sum कितना आएगा, sum कैसे निकालोगी, जो average है, इसको total number से multiply करो, कितना आएगा, 100, अब देखिए ध्यान से, यह equation 1, यह है equation 2, ओके, तो आपको आभी क्या पूचा है, the excluded number is, यानि हम लोगों ने जो number exclude किया था, जिस number को हमने निकाल दिया था, व ध्यान से देखिए, यह जो 135 है, इसमें आपका क्या है, सारे 5 number उनका addition है, यानि कि A1, अगर मैं number पकड़ू, A1 मेरा पहला number, A2, दूसरा, A3, तीसरा, A4, यह आपका 4 था, और A5 यह 5, तो इनको आप add करोगे, सबको, तो आपका addition कितना आ रहा है, 135, ऐसा यह कह रहा है, ठ हटा दिया, तो आभी आपके पास कितने number बज गए, 4, तो कितने हैं, A1, A2, प्लस A3, और A4, और इनका sum कितना आ रहा है, आपका 100, बराबर, तो आभी आपको क्या पूचा है, कि आपका जो excluded number है, यानि A5 है, उसका value कितना हैगा, तो कैसे निकालोगे, आप ध्यान से कितने, यह जो 135 है, इसमें आपके सारे 5 number का addition है, और यह जो 100 है, यह 4 number का addition है, मतलब है न, A1 से लेकर A4, तो इसमें से अगर आप 135 में से अगर आप यह 100 minus करोगे, यानि आपका A1 से लेकर A4 तक आपका क्या हो जाएगा, cancel, और बचेगा क्या आपका, A5, और वो क्या होगा आपका excluded number, तो कैसे निकालोगे आप, excluded number क्या होगा आपका, जो 135 है, उसमें से 100 को minus कीजिए, तो यह कितना आता है, 35, तो option 4, clear है अभी आपको, clear है आपको friends, 35 कैसे answer आया, इसका option 4 कैसे आया, आपको क्या दिया है, the average age of A and B is 20 years, if A is to be replaced by C, the average would be 19 years, okay, तो A और B का average दिया है आपको, उनके जो age है, उनकी उम्र है 20 साल, ठीक है, और आपको, आगे क्या आगे है, A is to be replaced by C, replace करना मतलब A को हटा कर C रख देना, तो A को हटा कर आप C रख दोगे, तो आप यह क्या बनेगा, B और C, तो B और C का average क्या बनेगा, आपका, 19 साल, ठीक है, और आगे क्या दिया है, the average age of C and A is 21, तो आपका पूचा है, question में क्या पूचा है, the ages of A, B and C in order is, in years, are, तो A, B और C, इन तीनों का age क्या है, यह आपको दिया है, पूचा है, ठीक है है, आपको क्या दिया है, कि देखिए, कि आपको दिया है, average of A and B, कितना दिया है, 20 साल, तो A और B का सम, यानि A प्लस B आपका इसे निकालोगे, यह जो 20 है, इसको 2 से मटलिप लाए करो, यह कितना आएगा, 40, अभी यह 20 इंटू, 20 इंटू 2 कैसा है, यह आपको में, अभी आपको clear होना चाहिए, तो आपका A प्लस B का value आया है, 40, इसको में equation 1 देता हूँ, आगे क्या दिया है, आपको average of, अब क्या किया है, A is to be replaced by C, मतलब A की जगा पे कोन सा आया है, C, तो आभी क्या बनेगा है, C और B, तो इनका average आपको कितना दिया है, 19 साल का, तो आपका क्या, C प्लस B, कितना आएगा, 19 इंटू 2, जो की कितना आ रहा है, 38, यानि कि आपका C प्लस B या B प्लस C दोनों एक है, तो ये दो, ठीक है, आगे क्या दिया है, the average age of C and A, आपको क्या दिया है, the average of A and C, दोनों का कितना दिया है, 21, तो A plus C, कितना आएगा, 2 इंटू 21, तो ये 42, तो ये आएगा option 3, ठीक है, ये तीनों आए, आपको क्या पूछा है, अभी, और C, इनका age क्या आएगा, तो इनको कैसे निकालेगे, ध्यान से देखिए, अभी मैं क्या करता हूँ, equation 1, equation 1 को add करता हूँ, equation 2 के साथ, और इन दोनों का add करता हूँ, equation 3 के साथ, मतलब तीनों का add करेंगे हम, तो यह क्या आगया आपका, देखिए, A plus B, equal to कितना आएगा, 40, 40, दूसरा क्या है, B plus C, यह कितना आएगा, 38, और A plus C, यह कितना आएगा, 42, तो इनको आप solve कोरोगे, तो यह कैसा बनेगा, A plus B, और यह B plus C, ऐसा आएगा, B plus C, और यहाँ पे A plus C, ऐसा बनेगा, और यह कितना आएगा, 120, राइट, 120, यहाँ पे आया, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक है, A है, यहाँ पे एक A है, तो यह क्या बनके, 2A plus, यह दोनों B है, तो यह बनेगा, plus 2B, और यह दोनों यहाँ पे C है, तो यह बनेगा, plus 2C, और यह कितना आएगा, 120, ठीक है, अब यहाँ पे भी 2 है, यहाँ ब्रैकेट एप्लस ब्लस एक्वल टू है कि तो अभी आपको एप्लस ब्लस प्लस सी इन तीनों को निकलने तो क्या बनेगा 120 दिवाइद वाइट तो एप्लस ब्लस सी इन तीनों का मतलब a का age, b का age और c का age तीनों का मिलाके कितना आ रहा है इनको मैं करूंगा इसको स्वल करूंगा ते यह का 60 इसको मैं देता हो equation 4 अभी आपको किसका अभी आपको निकालना है A का age A का मतलब A की उमर कितने है यह तीनों का addition दिया है तो इसमें से अगर मैं A प्लस B प्लस C इसमें से अगर मैं B प्लस C को हटा दू तो आपका क्या मेरेगा A का age तो age, age कितना आएगा? आपको क्या करना पड़ेगा? equation 4 में से B प्लस C B प्लस C कहाँ पर या आपका? यहाँ पर तो equation 4 में से equation 2 माइनस करना पड़ेगा तो आप क्या करोगे? कैसे निकालोगे? क्यूंकि आप A प्लस B प्लस C इन में से B प्लस C माइनस करोगे तो आपका बचेगा क्या पैसे निकालोगे आप यहाँ पर इसको मैं अच्छे से सॉल करता हूँ ताकि आपको और क्लियर हो कैसे निकालोगे देखिए जो आपका equation 4 है a plus b plus c equal to 60 इसमें से आप यह minus करोगे तो minus b minus c equal to 38 तो a plus b minus b cancel और यह plus c minus c cancel यहाँ पर क्या बचेगा 22 तो a की value आपको कितने आई 22 रइट अभी आपको निकालना है बी का ठीक है तो आपको b का निकालना है तो आपके पास और एक equation है अभी आपको यहाँ पर मिल गया आपको यहाँ पर equation एक्वेशन वन देखिए ए और बी का आपको कितना दिया है 40 है ना तो आपको बी का निकालना है तो आप एकी जो वैल्यू 22 आई है एक्वेशन वन में देखिए तो यहां पर इसको मैं यहां पर लिखता हूँ पुटिंग अरे या शॉरी मावफ कीजे यह पूरा हमारा गया है यहापर देखें क्या आया था आपका एक्वेशन मुझे या थे ए प्लस बी प्लस सी यह आया था आपका 60 कि ओके पिर आगे क्या था आपका एक वैल्यू आ था 22 और आपको a प्लस बी इतना दिया है तो मैं यहां पर रखता हूँ तो एक वाइल बाईस बी आपकी है कितना है विए आपको निकालना है तो बी पर लोग इतना आएगा 18 ठीक है, अभी A का या 22, B का या 18, तो आपको C का निकालना है, तो इसको आप यहाँ पे रखिए, तो आप यहाँ पे कैसे रखेंगे, देखिए, equation 1 में रखेंगे, A का कितना है, 22, B का है 18, आपको C का निकालना है, ठीक है, तो यह कितना बन गया, यह बनेगा आपका 40 plus C equal to 60, C का निकालना है, तो 60 minus 40, तो C equal to कितना हैगा, 20, तो C का value कितना है, 20, तो आपके values क्या बन गए, 22, 18 और 20, तो option का यहाँ पे, option C, ठीक है, option C, यह, yeah, correct, option C, yes, पुड़ा आपको इस question में, आपको equation मिलने वाले थे, और equation का use करके, आपको यूज़ करना था, तो अगला example लेखिए, इसको आप solve करने कोशिश कीजिए, और इसका answer बताएगे मुझे कितना हैगा, simple है, अभी मुझे पता चल जाएगा, कि आपका average आपको कितना समझ माया, आप इसको पढ़िए, और solve करने कोशिश कीजिए, ठीक है, क्या दिया है, the average age of 5 boys is 12 years, the average age of 3 other boys, 3 others is 16 years, पहले जो 5 दिये, उनका average age दिया है, आपको 12, सारा, और आपको क्या पूछा है, और 3 लोग है, जिनका की average age is 16, तो आपको पूछा है, the average age of all the 8 boys is, तो सारे 8 लोगों का आपका average कितना हैगा, यह आपको यहाँ पे पूछा है, ठीक है, तो बताएगे कैसे निकालोगे इसको, option B, okay, अभी आपको अगर 8 लोगों का age निकालना है, average निकालना है, तो 8 लोगों के age का sum कितना हैगा, वो आपको पहले निकालना पड़ेगा, तो आप कैसे निकालोगे, 8 लोगों के age का sum, तो पहले 5 के age का sum आपको यहाँ से मिलेगा, है ना, last वाले 3 का यहाँ पे मिलेगा, फिर इन दोनों को जोड़ दो, जो भी sum आ रहे है, इसका sum, प्लस यहाँ का sum divided by total कितने लोग बन जाएगे, यहाँ के पास और यहाँ पे 3, तो आठ, तो इसको करो और बताइए कितना आएगा, यह चार option आपके पास, A है 13.5, B है 12.5, C है 13 years, और last है 14 years, option A, option B, A की answer आना चाहिए, एक question के दो-दो answer नहीं हो सकते, आए आए आपके बताइए, और तीन आए, answer हाँ हमारे पास, ओके, 3.5 आ रहा है, जोगे, ओके, फाइन, फाइन, देखिए, तो आपको यहाँ पे सभी 8 लोगों का average कितना आएगा, यह आपको पूछा था, बट फ्रेंज, जब आपको 8 लोगों का पूछा है, तो 8 लोगों का, सम भी तो पता होना चाहिए, तभी तो आप average निकाल पाओगे, क्योंकि average का formula क्या होता है, sum upon total numbers, यहाँ पे कितने 8, तो यह sum कैसे निकालोगे, यहाँ कैसे निकालोगे, सीधा तो नहीं दिया, तो क्या करोगे, यह पहले यहाँ से इसका 5 का, और यहाँ पे 3 लोगों का sum निकालोगे, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे निकालता हो, sum of, of, age of, 5 boys, 5 लड़कों के age का sum कितना है, average है 12, और multiply pass से करूँगा, तो यह आएगा 60 years, फिर दूसरे जो है, sum of, age of, 3 boys, यह कितना बनेगा आपका, यह है, average है, average है 16 और तीन लोग है, तो यह कितना बनेगा, 48, फिर मैं दोनों को add करता हूँ, तो यह होगे, 5 लड़कों का sum, और 3 लड़कों का sum, तो आपको आभी, sum of, ages of, 8 boys, 8 लड़कों के age का sum कितना आएगा, तो 5 लड़कों का है 60, और यह 3 लड़कों का है, 48, तो यह कितना बनेगा, 108, तो आपको यहाँ पर क्या बूचा है, average age of all 8 boys, तो यहाँ पर निकलता हूँ, average age of all boys, तो सारे 8 लड़कों के age का sum कितना आएगा, 108, इसको हम 8 से डिवाड़ी करेंगी, ठीक है, तो 8, 1, 2 बच गए, 28 हो गए, 8, 3, 24, फिर 4 बचेंगे, फिर पॉइंट लोगा, तो 8, 5 is of 40, 13.5 years, option first, ओके, ठीक है, ज्यादा calculation नहीं है इसमें, बस आपको अगर formula और logic समझ में आ रहा है, तो within a minute आप इसको calculate करता होगे, ठीक है, और calculation ध्यान से कीज़े, क्योंकि इसमें कोई mistakes नहीं होनी चाहिए आपके, इसको बताएं कैसे solve को यह number वाला हमने last time किया था solve, इना, the average of first three number is double of the fourth number, the average of all four number is 12, find the fourth number, चौथा number क्या है, यह आपको पूछा है, इस टाइप का हमने पहले ही solve किया है question, है ना, इस आपके, the average of the first three numbers is double of the fourth number, तो पहले तो आपके यहां पे आपको यहां पे question में समझें, यहां पे समझना पड़ेगा, कि आपके वहां पे कितने numbers है, चार number है, ठीक है, A, B, C, और D, अभी आपको क्या रिया है, आपको प्रस्ट्री नमबर इस डबल of the fourth number, मतलब तीन number, पहले ती number का average, यानि A plus B plus C, इनका average मतलब divided by 3, इन तीनों का जो average है, वो क्या है, double of the fourth number, fourth number क्या है, D, इसके double मतलब 2D है, ठीक है, तो इसको मैं और कैसे लिए सकता हूँ, A plus B plus C, इकोल टू, यह 3 को यहाँ पर भेज़ दूगा, तो क्या बनेगा, 6D, इसको मैं equation 1 देता हूँ, आगे क्या दिया है, if the average of all four number is, 12, तो यह 4 number जो है, इनका average आपको कितना दिया है, यह 4, सारे numbers का कितना दिया है, 12, तो आपको क्या है, fourth number is, तो अगर, कितना दिया है आपको, यह दिया है आपको, 12, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, A plus B plus, sorry, यहाँ पर प्लस लगाना भूल गया है मैं, तो B plus C plus D equal to, यह आएगा 48, ठीक है, इसको मैं equation 1 देता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, A plus B plus C, अब यहाँ पर यह आगया आपका, तो यह कितना है, यानि तीनों का addition कितना है, 6D, मतलब यह जो यहाँ पर है, इसकी जगा पर मैं क्या लिख सकता हूँ, 6D, और यह प्लस D ऐसे रहेगा, वो आएगा 48, तो यह बनेगा 7D equal to 48, और आपको क्या पूचा था, 4th number, यानि D की value क्या है, तो D की value कैसे निकाल लेगा, यह 48 है, इसको 7 को यहाँ पर divization में भेज़ेंगे, है ना, तो option क्या बनेगा, 4th number जो आपका है, 48 by 7, यानि option second, ओके, option B, 48 by 7, आपको इसमें थोड़ा इसका arrangement करना था, ठीक है, की equation कैसे बनेंगे, ओके, hopefully आपको यह question clear होगा, इसके पिछे का logic, अगला question देखिए, ठीक है, 9 person went to a hotel for taking their meals, मतलब खाना खाने गए, 8 of them spent 12-ish for their meals, मतलब जो 9 लोग है, उसमें से क्या है, की 8 लोगों ने, हर एक ने 12 के हिसाब से, 12 रुपे के हिसाब से, बिल पे किया, ठीक है, and the 9th person, the 9th, जो 9 आदमी था, उसने क्या क्या है, spent 8 more than the average spending of all the 9, तो, जो 9 आदमी था, उसने क्या किया, कितना पैसा दिया, 9 percent, मतलब, ये 9 लोगों ने average कितना दिया, एक्स रुपे, इस हिसाब से, बिल उन्होंने दिया, तो, total bill कितना हो जाएगा, total bill कितना आएगा, average है x, multiply by 9 करेंगे, तो ये कितना आएगा, 9 x, ठीक है, इसको मैं equation 1 देता हूँ, ये एक तरीका हो गया, total bill निकालने का, और दूसरा एक तरीका क्या बनेगा, total bill कैसे निकालेंगे, देखिए, हर एक ने कितना दिया, मतलब, पहले जो 8 लोग है, उन्होंने, हर एक के, हर एक ने कितना दिया, 12 रुपे, तो ये टोटल कितना बन गया, 12 इंटो 8, प्लस, अभी टोटल आदमी कितने हो गया, 9, ये तो 8 ही लोग होगा है, तो 9 ने क्या किया, क्या किया, 9 स्पेंड 8 रुपीज मोर, इसने 8 रुपे जादा दिये, मतलब, 8 जादा दिये, 8 प्लस, किससे, more than the average spending of all the 9, मतलब, जो सब लोगों ने average दिया था, 2 की X था, इससे 8 रुपे जादा, किसने दिये, 9 आदमी ने, तो ये कितना बन गया, ये बनेगा, 96, प्लस 8, प्लस X, ठीक है, तो ये कितना बनेगा, ये बनेगा, 104 प्लस X, ओके, तो ये क्या बन गया आपका, ये भी आपका total bill है, लेकिन भाई, ये आपका, ये भी total bill है, ये भी total bill है, दोनों तो सेम होगा, तो मैं equation 1, और equation 2 को क्या कर सकता हूँ, compare कर सकता हूँ, तो ये क्या बनेगा, 9X, इसकी जो राइट हैंड साइड है, उसको मैं, इसकी राइट हैंड साइड से, इक्वेट कर सकता होता हूँ, ये के दाम ना बनेगा, 104 प्लस X, अभी X को इधर भीजे, क्योंकि हमें X की वैलो भीज, निकालने हैं, तो माइनस X, इक्वाल टू 104, तो ये बनेगा, 8X इसकोल टू 104, तो X इक्वाल टू क्या बनेगा, 8, 1, 0, 8, और फिर 2 बचे गए, 24 हो जाएगा, तो 8, 3, 0, 24, X की वैलो आ गई, 13, तो आपको क्या, ये क्या हो गया है इनका, और X क्या है आपका, आवरेज बिल है, है ना, तो आपको क्या पूछा था, टोटल बिल, टोटल बिल आपका क्या होगा, X इन्टू 9, X की वैलो कितना है, 13 और ये 9, तो ये कितना बनेगा, 117 रूपीज, 117 रूपे उनको, देने बड़े सब को मेंगे, ठीक है, तो सारा, इनका बिल कितना हो, 117 रूपे है, ओके, ख्लेर है आपको ये, क्या दिये आपको इसमें, अवरेज एज एज उफ 11 क्रिकेट प्लियर, इस 20 येर्स, इप दे एज ऑफ कोच इज इंक्लूदेट, अवरेज एज इंक्रीज बाई 10 परसेंट, इस टाइप के कोउशन हमने सॉल किये, जैसे कि टीचर और स्टूडन्ट, है ना, स्टूडन्ट का टीचर का एड किया, तो एवरेज एक से बढ़ता है या कम होता है, तो इसमें आपको बस वही है, बट आपका जो इंक्रीज दिया है, वो परसेंट में दिया है, 10 परसेंट में, फिक है, तो आपको यहाँ पर क्या दिया है, कि average of 11 players, कितना दिया है, 20 years, तो इनका सम कितना आएगा, यह आएगा 20 multiply by 11, तो यह कितना बनेगा, यह बनेगा 220, इसको मैं equation 1 देता हूँ, फिक है, आभी सेकंड केस में क्या हो रहा है इसमें हम कोच को एड कर रहे तो टोडल परसन कितने हो जाएंगे कितने लोग वह जाएंगे यहापर 11 प्लेयर और एक कोज तो कितने हो गए 12 ठीक है और ऐसा करने के बाद इंकिरिस कितना हो रहा है 10% से, तो 10% किसका, 10% यानि 10 by 100 किसका, जो पहला एवरेज था उसका, है ना, तो ये 2-0 हो गए, तो यहाँ पर कितना बनेगा, दो साल से बढ़ रहा है, यानि की, new average क्या बनेगा आपका, जो पहले था 20, इसमें 2 add हो जाएंगे, तो ये 22 बनेगा, अभी, तो क्या हो गया, ये 12, मतलब, पहले 11 प्लेयर थे, एक हमने coach को add किया, तो total लोग बनेगे 12, तो ये 12 लोगों के age का average कितना आ रहा है, 22, तो इनका sum कितना आएगा, total लोग है 12, और averages है 22, तो ये कितना बनेगा, 12 टूजा, 24, carry 2 जाएगा, 12 टूजा, 24, और 2 बनेगा आपका 26, ठीक है, तो इसमें ये जो आपका sum आया है, इसमें क्या है आपके, 11 प्लेयर और 1 coach है, और ये जो sum आया है, आपका सिफ 11 प्लेयर है, तो आपको age of coach निकालना है, है ना, तो कैसे निकालोगे, ये जो 264 है, इसमें 220 माइनस करोगे, तो ये क्या बनेगा, आपका 4, यहाँ पर 4, 44 years, option B, ठीक है, तो coach की उमर कितनी है, 44 years, यह आपका अगला question है, और यह आपका है homework, आप इसको try करों कि आप इसको as a homework इसको solve कर पाऊगे, ठीक है, थोड़ा challenging है, इसलिए आपको रख रहा हो इसको, अगर यह आपको आ गया, तो हमने अभी तक जो 4 session लिए है, average पर, समझ यह कि आपका average अच्छे से concept बिल हुआ है, ठीक है, इसका screenshot लिजिए, यह आपका homework है, ओके, यह हमारा आज का last question है, क्या दिया है, the average age of a, b, c, d and e is 40 years, the average age of a and b is 35 years, the average age of c and e is 42 years, तो आपको बुचाए, the age of e is, e का age कितना आएगा, काफी simple है, इस type के बहुत देखे हैं हमने, आप बताएगे कि इसको solve करके इसका answer क्या आएगा, दो minute लिजिए, बट इसको try कीजिए, यह last question है, सब लोग try करों की, आप इसको solve करोंगे, कितना आ रहा है, 46, तो आपको average कितना दिया है, average of a, b, c, d, और e, इन 5 लोगों का average दिया है, 40 years, है न, तो इनका sum कितना आएगा, यानि a, plus b, plus c, plus d, और e, इन सब को add करोंगे, तो कितना आएगा, 40 by 5, तो यह आएगा, 200, ठीक है, आगे क्या दिया है, average of a and b, इनका दिया है, 35 years, तो इन a plus b कितना आएगा, 35 into 2, है न, जो कि बनेगा आपका, 70, और आगे आपको दिया है, the average of c and d, जो कि कितना दिया है, 42 years, तो c plus b कितना आएगा, sum कितना आएगा, 42 multiplied by 2, जो कि है 84, ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, इसको मैं equation 1 और इसको equation 2 देता हूँ, तो मैं equation 1 को equation 2 के साथ add करता हूँ, तो यह क्या बनेगा, a plus b plus c plus d, तो यहाँ पर क्या आगया, a plus b plus c plus d, यह क्या आएगा, यह आपका आएगा, 40 by 5, which is 200, ठीक है, और a plus b कितना आएगा, आपका, वह आएगा 70, c plus d कितना आएगा, यह आपका आएगा, 84, तो a plus b plus c plus d, तो यह कितना बनेगा, आपका, यह बनेगा, आपका 154, 154, तो आप इसको equation 1 दिजे, और इसको equation 2, राइट, तो आपको क्या करना था, e निकालना था, तो यह जो 200 आया है, इसमें कौन कोन है, a plus b plus c plus d और e, तो इसमें से आगर मैं a, b, c, e को minus करूँ तो आपका क्या बचाएगा, e, तो e की value आपकी क्या आएगी, आपकी 200 में से आप, यह एक सो, 54 जो है, इसको minus की, जो तो यह कितना बनेगा, 46 years, option a, okay, I hope कि आपको clear होगा, ठीक है, तो average में हमने देखा, average आपका क्या होता है, sum upon total numbers, और sum क्या होता है आपका, average multiply by total numbers, तो यह दो formula आपके बहुत important है, बाकी इस पर dependent ही सारे बनते हैं, ठीक है, तो इसको आप अच्छे से ध्यान में रखिए, अच्छे से learn कीजिए, ठीक है, और मैं आशा करता हूँ कि हम लोगों ने, average में जो भी सीखा है, आपको समझ में आया होगा, और मैं आपको request करता हूँ, कि आप जो भी concept समझ में आया है, आप digital लालना की website पर जाहिए, वहाँ पर हमने अभी तक जो भी सीखा है, उसके सारे recorded lesson आपको मिल जाएंगे, ठीक है, और आपको जब तक समझ में आता, आप देख सकते हो, और कुछ दिने माम उसके exercise भी अपलोड करेंगे, तो उसको भी देखके आप, ठीक है, practice कीजिए, और average पर आप number of question solve करने ठीक है, काफी important topic है, हर एक exam में आपको इसके example मिलेंगे, तो friends, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं next session में, thank you so much, जैभीम